दोस्तों, अगर आप घुटने और जोड़ों में हो रहे दर्द और सूजन के कारण परेशान रहते हैं, अगर आपके घुटनों और जोड़ों का ग्रीस सूख गया है, कार्टिलेज घिस गए हैं, जिस कारण से चलने फिरने, उठने बैठने में काफ़ी परेशानी होती है और इसके आपने बहुत सारे उपाय भी कर लिए हैं, लेकिन कोई आराम नहीं हो रहा। आप जब तक मेडिसिन खाते हैं, जब तक दवा खाते हैं, तब तक तो आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलता है और जैसे ही आप मेडिसिन खाना छोड़ देते हैं तो फिर से परेशानी बढ़ने लगती है। लेकिन आज मैं आपको जो पौधा बताने वाला हूँ, इस पौधे को आप घर पर लगाकर ही फ़ायदा उठा सकते हैं, वो भी फ्री में। जी हाँ, अगर यह पौधा आप अपने गमले में लगा लेते हैं ना, तो भी आपकी बीमारी को ख़त्म करने के लिए पर्याप्त हो जाता है। या फिर आंगन कोई बड़ा हो, वहाँ पर भी इसका पौधा अगर ज़मीन पर लग सके तो भी आप इसे आसानी से लगा करके फ़ायदा उठा सकते हैं। तो देखिए और पहचानिए, यही वो दिव्य जड़ी बूटी है जिसका प्रयोग करके आप अपने घुटनों में ग्रीस को बढ़ा सकते हैं, घुटनों और जोड़ों में जो जाम हो गए उसको खोल सकते हैं, कट-कट की आवाज़ आना या फिर ज़्यादा दर्द और सूजन है तो उसमें अच्छा लाभ मिलता है। ये है हर सिंगार, इसे हर सिंगार पारिजात के नाम से जानते हैं। अब इसका कई प्रकार से प्रयोग में लाया जा सकता है। जैसे अगर आपको रोज़ाना इसका क्वाथ पी सकते हैं ना, तो आपको करना क्या है, इसकी कुछ पत्तियां लीजिए और कुछ पत्तियों को लेकर के आप इसे पानी में डाल दीजिए और उस पानी को उबालिए, बॉयल कीजिए और जब वह पानी उबल जाए, थोड़ा बचे पीने लायक, तो इसको आप छान करके गरम-गरम हल्का-हल्का सेवन कीजिए। तो ऐसा करने से आपके घुटने में ज़्यादा रिलीफ मिलेगा, घुटने और जोड़ों का दर्द सूजन गायब हो जाएगा और ग्रीस भी बढ़ने लगेगा। जो घुटने सूजन में जो गैप हो गई है, जो वो आपका जाम हो गए हैं ना, वो खुल जाएंगे। साथ ही साथ इसको दूसरे तरीक़ा से भी प्रयोग कर सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना, इसकी पत्तियों को लेकर के पीस ले, साथ में थोड़ा अदरक, अदरक को भी पीस करके अगर इसका कपड़े से छान करके रस पिया जाए तो भी बहुत अच्छा काम करता है। रस में आप पी सकते हैं, ठीक है। अब इसको एक और तरीके से प्रयोग किया जा सकता है। अगर आप जैसे ज़्यादा काम करने में व्यस्त रहते हैं, आपको मौका नहीं मिलता इसका काढ़ा बनाने के लिए, इसको पीसने के लिए मौका नहीं मिलता, तो एक दिन मौका निकाल लीजिए और इसकी पत्तियाँ, कोमल कोमल पत्तियाँ, कोमल कोमल टहनियाँ लेकर के आइए, तकरीबन चार से पाँच किलो, और उसके छोटे छोटे टुकड़े कर लीजिए। पाँच किलो इस औषधि का पंचांग ले आइए और पाँच किलो हरसिंगार के पंचांग में आप बीस किलो पानी डालिए और बारह से चौबीस घंटे तक पड़ा रहने दीजिए। जब बारह से चौबीस घंटा हो जाए तो फिर इसे आप अपने आग पर चढ़ा करके अच्छे से पका लीजिए। जब वह पानी पकते पकते पाँच किलो रह जाए, याद रखिए पाँच किलो औषधि में बीस किलो पानी डालना और जब वो उसको पकाना, जब पकते पकते पानी बिल्कुल पाँच किलो रह जाए तो उसे अच्छे से कपड़े से छान लेना। फिर छने हुए पानी को दोबारा से पका करके उस रस को आप गाढ़ा कर लीजिए, घन बना लीजिए, इसका घन सत्व है, और फिर उस घन सत्व की गोलियां बनाइए। उन टेबलेट को सुखा करके डिब्बे में रख लीजिए। बस आपकी दवा तैयार है, कुछ नहीं करना। आप रोज़ाना सुबह जगें, खाना खाएं और दो गोली सुबह शाम सेवन करें। बस कोई झंझट नहीं, ना पीसने का, ना उबालने का, ना कुछ का। बस रोज़ाना खाना खाने के बाद दो गोलियां खा ली। ऐसे करने से आपके बरसों पुराना घुटने का दर्द, जोड़ों का दर्द, कट-कट की आवाज़, आपके ग्रीस का सूखना, घुटने का जाम होना सब ठीक हो जाता है। ये बहुत ही बेस्ट, बहुत ही पावरफुल मेडिसिन है हर श्रृंगार। हर श्रृंगार इसे गमले में लगाइए या फिर मार्केट से ले आकर के यूज कीजिए। वीडियो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।